कॉंग्रिस का नया अध्यक्ष कौन होगा? कल इसका फैसला हो जाएगा. अध्यक्ष पत के लिए कल वोटिंग की प्रक्रिया पूरी हो गई है. सभी राज्यों में बालट बॉक्स दिल्ली लाए जा रहे हैं. जहां पर कल वोटों की काउंटिंग होगी और कॉंग्रिस के नय मौका है जब कॉंग्रिस अध्यक्ष पत के लिए नहरू गांधी परिवाल का कोई सदस से मैदान में नहीं है. वही कॉंग्रिस पार्टी के 137 साल के इतिहास में छटी बार अध्यक्ष पत के लिए चुनाव हुआ है. कल हुई वोटिंग में 96 फीसिदी वोट पड़े. सु शेश मतदान केंदर में वोट डाला. उनके साथ कॉंग्रिस के करीब 40 नेता उने भी मतदान किया. वही राजस्थान के मुख्य मंत्री अशोग गहलोत ने कहा कि मलेकार जुन खडगे भारी बहुमत से जीतेंगे. वे अनुभवी व्यक्ति हैं. उनको काफी अनुभव रहा है. जो लोग पार्टी छोड़कर गए हैं. वे अवसरवादी लोग हैं. इस जुनाव में कॉंग्रिस के वरिष्ट नेता मलेकार जुन खडगे और शर्शी थरूर के बीच सीधा मुकाबला है. दोनों की सियासी किसमत बैलट बॉक्स में कैद हो चुकी है. अब निगाहे कल आने वाले नतीजों पटे की है.